आज kirron Kher अपना इकहत्तरवां जन्मदिन मना रही हैं। इस मौके पर उनके पति Anupam Kher ने सोशल मीडिया पर kirron Kher की कुछ अनदेखी पिक्चर्स शेयर की हैं और उनको बर्थडे भी विश किया है। kirron Kher और Anupam Kher की शादी को कुल 38 साल हो चुके हैं। फोटोज शेयर करते हुए Anupam Kher ने लिखा, हैप्पी बर्थडे किरण, मैं दुआ करता हूं कि आपकी जिंदगी लंबी, स्वस्थ और खुशियों से भरी हो। मैं आपको करीब 50 सालों से जानता हूं। मैंने आपको पहली बार 1974 में चंडीगढ़ के डिपार्टमेंट ऑफ इंडियन थिएटर में देखा था। आप पंजाब यूनिवर्सिटी की स्टार स्टूडेंट हुआ करती थीं। पढ़ाई में कोई आपका मुकाबला नहीं कर सकता था। आप नेशनल बैडमिंटन प्लेयर थीं और थिएटर में एक्टिंग भी करती थीं। अब 50 साल गुजर गए, आप अब भी वैसी ही हैं जैसी तब थीं, या शायद उससे भी कहीं बेहतर। Anupam Kher ने आगे लिखा, आपने जिंदगी की चुनौतियों का भिड़कर सामना किया और हर बार जीत हासिल की है। मैं आशा करता हूं कि आप आगे भी ऐसे ही लोगों का प्यार, भरोसा और उनका दिल जीतती रहें। आपके लिए ढेर सारा प्यार। Anupam Kher और kirron Kher पहली बार चंडीगढ़ में मिले थे। उस समय किरण शादीशुदा थीं। उनके पहले पति गौतम बेरी हैं। दरअसल किरण और गौतम की शादी में परेशानियां थीं। वहीं Anupam Kher को भी प्यार में धोखा मिला था। kirron Kher से पहली मुलाकात का किस्सा बताते हुए Anupam Kher ने बताया था कि वो तब भी स्टार थीं, थिएटर की स्टार, फिल्मों में काम करती थीं, एमए में फर्स्ट क्लास फर्स्ट थीं और मैं उनसे पहली बार चंडीगढ़ में जब मिला था उस वक्त मैं गांव का सीधा साधा लड़का था। Anupam Kher के मुताबिक उस समय दोनों के बीच कोई कनेक्शन था ही नहीं। वो शादीशुदा थीं और उनका एक बेटा भी था, सिकंदर खेर। मैं और किरण थिएटर में साथ थे। जल्दी हम बेस्ट फ्रेंड्स बन गए। उनकी शादी में परेशानियां चल रही थीं और मुझे प्यार में धोखा मिला था। हमारे बीच चीज़ें बदलने लगीं, लेकिन तब भी हम सिर्फ अच्छे दोस्त ही थे। धीरे-धीरे हमारी दोस्ती गहरी होती चली गई। kirron Kher ने भी अनुपम से पहली मुलाकात के बारे में बात करते हुए कहा था कि हम दोनों थिएटर में साथ थे, हम बेस्ट फ्रेंड्स थे। ऐसा कुछ नहीं था जो अनुपम मेरे बारे में नहीं जानते थे और मैं उनके बारे में नहीं जानती थी। मुझे ये तक पता होता था कि वो किस लड़की को पटाने की कोशिश करने वाले हैं। हम सिर्फ अच्छे दोस्त हुआ करते थे। किरण ने बताया, जल्द ही हमारी दोस्ती प्यार में बदल गई। अनुपम ने कोलकाता में एक प्ले के दौरान मुझे अपने दिल की बात बताई। मुझे याद है हम नादिरा बब्बर के प्ले के लिए कोलकाता गए हुए थे और वो उस दिन अलग से लग रहे थे। उन्होंने किसी फिल्म के लिए अपना सिर मुंडवा लिया था। जब वो कमरे से बाहर निकल रहे थे तो उन्होंने पीछे मुड़कर देखा। थोड़ी देर बाद उन्होंने मेरे कमरे का दरवाज़ा खटखटाया और कहा, मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। फिर उन्होंने कहा, मुझे लगता है मुझे तुमसे प्यार हो गया है। किरण ने आगे बताया कि कुछ दिनों बाद मैंने डिवोर्स फाइल कर दिया था और फिर उनसे शादी कर ली। उस समय हमारे पास कुछ नहीं था, लेकिन हम दोनों एक दूसरे के लिए काफ़ी थे। आखिरी बार kirron Kher 2014 में फिल्म खूबसूरत में लीड रोल में दिखाई दी थीं और अब भी वो सोशल मीडिया पर और टीवी पर छाई रहती हैं। तो ये है Anupam Kher और kirron Kher की शादी का किस्सा। उम्मीद है ये कहानी आपको मज़ेदार लगी होगी। अगर आगे भी आप इस तरह के मज़ेदार किस्से सुनना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।